कोणा के ने वेरियन ओमिक्रॉन के समवित खत्रे को देखते हुए नाकपुर नगर निगन ने स्वास्त सुविधाव को मस्पूत करने पर ध्यान के इंद्रित क्या है। जिसका शुकरवार को महापौर दयाशंकर तिवारी ने शुकरवार को कोविध अस्पूत का निरिक्षिन किया। इंसिट्यूट द्वारा प्रदान की जाती है जो विश्व विध्याले के कोविध अस्पताल में राष्ट्र कैंसल संस्थान संचालित करती है। अस्पताल में इलाज के नि नगरनिगम द्वारा चिकित सक वर्न स्टाफ उपलब कराया चाएगा। इस कोविध अस्पताल में फार्मसी, पेंट्री, आधी भी उपलब्त होगी। अस्पताल विश्व विध्याले के प्रशासनिक भवन की पहली दूसरी और तीसरी मंजल पर स्तित है। और इसमें एक लिफ्ट है। अस्पताल में कुल 199 बेड है जिसमें शिश्यों 15 साल तक के बच्चों और अन्य नागरिकों के लिए अलग से व्यवस्था की गई है। नवजाज शिश्यों के लिए 20 PISU बेड और 15 साल तक के बच्चों के लिए 30 PISU बेड होंगी। पच्चास बेड और अन्य बेड के ये अक्सिजन बेड सामाने रहेंगी। अस्पताल में बच्चों के खेलने के लिए अलग जिगह, बच्चों के माता-पिता के लिए प्रतिक्षाले, डॉक्टरों और कर्मचारियों के लिए पी-पी किट और अन्य आवश्यक परणों के उपयों के लिए अलग कमरा है। अस्पताल की बिस्तर अत्यादुनिक और हलकी है, जिससे रोगी को चलने में आसानी होती है। विश्विध्याले परिसर में हवा से हवा में ऑक्सिजन का प्रोजेक्ट स्थापित किया क्या है। इसके अलावाव 90 ऑक्सिजन सि शेहर वास्यों की स्वास की सुविधा के लिए विश्विध्याले द्वारा भवन में तेल फर्ष का प्रावधान सेक्टर राश्ट की मानुए सिवा के संदीश का पालन करने का संकीत है। जब भी आवशेक्ता पड़ेगी तच्छन हम उसे प्रारंब कर सकते हैं और पेशेंट को सुविधा दे सकते हैं। उसी प्रकार से एक नया सेंटर 200 बेट का इस राश्टो संत तुकडो जी माहराज विध्यापीट की नई इमारत में हमने त्यार किया है। पेशेक्ता पड़ेगी तच्छन हम उसे प्रकार सेंटर 200 बेट की रूप में हम जो खड़े हैं इस जगह पर इसे त्यार किया है। च्छे वर्ष उसे उपर के उमर के बच्चे यहां पर रह सकते हैं। और यह तीस बेट का इस यू है जहां एक टे टाइम तीस बच्चों को इस यू में एडमिट किया जा सकता है। इसके अलावा जो न्यू बाउन बेबी है च्छे वर्ष चोटी उमर के बच्चे हैं। इनके लिए भी एक आइस यू बीस बेट का अलग से बनाया गया है। जहां पर उन बच्चों के लिए उस प्रकार के सुगिदा हो सकती है। पूर महानगर पालिकाने, हमारे नागपुर विश्व इद्यलाय को आने वाले समय में कोरोना की संभावना देखती हुए है। हमारे इस न्यू बिल्डिंग में 200 से 300 रूगन की व्यवस्ता हो सकती है। इसलिए माजी मिख्यमंत्रे माननी देवनगरी प्रणीस और हमारे महानगरी के मापुर अधरनी या दैशनगरी तिवारी इन्होंने हमको डिमांड की थी कि हमारे महानगर को ऐसी एक विवस्ता चाहिए या एक साथ में 200 रूगना या प्या सकते। तरके हमने भी निवन लिया समाज की सेवा करने का एक मुक्ता है और उसमें हमारा भी सावा गरेना चाहिए। इसलिए हमने ये विवस्ता करने का महानगर पालिक को बताया। और महानगर पालिका ने पुरे से या पे हमारे तीनों फ्लोर पे आज 200 बेट की विवस्ता किये। इसलिए आने वाले समय में हमारे नागपूर महानगर पालिक को ये चिलता नहीं कि कुछ कोरोना के पेशेंट हुए एक साथ वाकार हैंगे। तो हमने उनके लिए हमारे इनुवसिटी पुरा दालन ओपन कर दिया है। कैमरा पोसंद राजखमार महोड के साथ दिशाहटवार बीसीन नीज नागपूर